तो हम लोग क्या देखे थे टाइम एन वाक में पिछले क्लास में एक तो देखे थे कि रेमुनरेशन वेज़ेस का डिस्टिब्यूशन कैसे होगा और दूसरा देखे थे कि अगर वर्क हो रहा है तो वर्क कितने दिन में समाप्त होगा अल्टरनेटेश कार्थ होता है कि एक दिन A, दूसरे दिन B, फिर A, फिर B या और भी कुछ भी हो सकता है फॉस्ट डे ए, सेकेंड डे, B and C, फॉस्ट डे ए, फिर B and C, तो ये सिक्वेंस भी आगे बर सकता है या कुछिन काता है कि फॉस्ट डे ए वाज अट वा और दूसरे दिन B और C उसको हेल्प करने के लिए आजाते है फिर अगले दिन A अकेला फिर B और C या कुछिन को और ऐसे कर सकता है कि फॉस्ट डे ए और सेकेंड डे भी ए और थर्ड डे B and C असिस्ट डे है तो इस टाइप से कोई भी कुछिन होगा कुछिन के लिए मैंने क्या बताया आप टोटल वर्क सपूज कर लो और वर्क कैसे सपूज किया जाता है तो इसके लिए बताया था कि जो नंबर ऑफ डे ज है उसका LCM ले लो और उतना वर्क हो गया तो इस पे हम लोगों ने जो कुछिन देखा था A and B अब लोगों को यह कुछिन देख रहा है प्रशान प्रशान कुछिन देख रहा है प्रशान मेरी आवाज जा रही है तो आपका फॉस्टे है में भी की समझ में नहीं है लेकिन कोई बात में कल से हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे आज से इसको चुकि बहुत इंपॉर्टेन पॉर्सन है इसलिए आज से हम लोग इसको देख रहे हैं और अच्छे से इसको इंड करने हैं फिर अगले दिन यानि कल हमनों नए चाप्टर के साथ आगे बढ़ेंगे तो यहां A और B can complete a piece of work in 12 and 18 days A begin to do the work and they work alternatively alternate day में work करते हैं one at a time for one day each the whole work will be completed in यानि A और B काम को 12 और 18 दिन में कर सकते हैं एक काम करना शुरू करता है और बारी बारी से alternate day को करते हैं इंदी में बारी बारी से एक एक दिन काम करते हैं तो पूरा काम कितने दिनों में समाप्त होगा तो हम लोग देखें कि ऐसे case में question में क्या given है तो A 12 days में और B 18 days में लगवर question आप लोने पढ़ा भी होगा बहुत लोग से clear भी हो गया होगा फिर भी हम लोग देखते हैं तो 18 और यानि जिन लोग का हो गया होगा वो कोशिस करो आज के बार alternate day के questions को एक दम सोचे और solve कर दे think without ing कि question कितना भी लेंदी हो चुकि यह सबसे time and work का सबसे toughest part माना जाता है alternate day का work और इसको हम लोग easy बना रहे हैं इसको किसी बिदग से कोशिस करो कि हम solve कर दें बाकि सब लोग यह धियान देंगे कि जब 12 और 18 है मैंने क्या बताया इसका LCM ले लो LCM आगया 36 और जो LCM आया इसी को मैंने बोला कि यहीं आपका total work हो गया जो LCM आएगा वो total work हो गया अब बता यह जो है 12 days में पूरा काम करता है तो और उसको 36 काम करना है इस कार्थ एक दिन में कितना work करेगा तो 12 से 36 को divide कर दो एक एक दिन में तीन work करेगा और भी एक दिन में 18 दुना 36 दो work करेगा तो यह work पर डे यह क्या हो गया वर्क पर डे या डेली का वर्क तो देखने के साथ यानि अब से कुशन को 12 और तो यह एक दिन में तीन वर्क और भी दो वर्क यानि दोनों मिलकर के एक दिन में पांच काम करते हैं मालों नंबर अप वर्क है अब तो यह दोनों मिलकर के फाइब अब तो पहले यह देखें के देली का पाले का एक दिन का वाक थ्री है और दूसरे का टू है तो दोनों मिलकर के फाइब अब कोश्चन चुके कह रहा है कि अल्टरनेट इस अब हम लोग कोश्चन प्यार है अगर अल्टरनेट कह रहा है अल्टरनेट मतलब दो दिन में यह दोनों मिलकर के पांच वर्क करें पहले यह दो दिन को पहले साइड रखो पहले हम लोग ऐसे सूचे एक दिन में तीन व सब्सक्राइब लेकिन कोश्य में क्या का रहा है अल्टरनेटीवली अल्टरनेट डे में वो अब और कर रहा है इसका आर्थ है कि इन टू डेज कि ए प्लस बी कितना वर्क करेंगे थ्री और टू फाइब वर्क हमनों को यही लाइन समझता है और कोई भी कोश्यन होगा ऐसे भी बना सकते हैं मालो मैंने एक और अलग कोश्यन भी बताया कि ए वर्क को दस दिन में और भी उसी वर्क को पंद्रह दिनों में यह 10 डेज में औ दोनों दोनों मिलकर कितने दिनके तो हम लोग क्या करेंगे अगर ऐसे सूझें तो मैंने क्या बताया टोटल वर्क सब्सक्राइब सब्सक्राइबर कैसे होगा tuk 10-150 का ऐसी हो गया है यानि काम जो है 30 CORS 30 वर्क है और एक दिन में कितना वर्क करेंगा तह 1030 वर्क और बी एक दिन में कितना वक्ड दो वक्ड तो दोनों एक दिन में कितना वक्ड तो तीन और दो पांच वक्ड एक दिन में दोनों मिलकर पांच वक्ड और काम कितना करना है तीस तो तीस को सीधा तीन और दो से भाग दे दिया कि करते यह भी थिपाले भी अब हम लोग वर्क के तरह से सूचने लगे कि टोटल वर्क ही 30 है काम 30 है और एक दिन में तो काम करता है दोनों मिलकर एक दिन में पांच वर्क कर रहे हैं यानि काम 6 दिन में समाखता है लेकिन जब अल्टरनेट डे होगा तो क्या लिखा हुआ है कि तीन और दो एक दिन में दोनों पांच है लेकिन अल्टरनेट डे के कारण दोनों दो दिन में पांच वर्क कर रहे हैं तो इन टू डेज दो दिन में ए प्लस बी थ्री और टू फाइब वर्क और टोटल वर्क है कितना था तो टूटल वर्क है थर्टी सिक्स वर्क अब बताओ जब टूटल वर्क थर्टी सिक्स है और हम लोग का पांच वर्क कर रहे हैं एक बार एक बार वन टाइम आएक टाइम जो दू दिन का होता है बाद में सीधे दो से मल्टिप्लाइब तो बताओ ना ये पांच का तो लोग सिधा क्या करेंगे थर्टी सिक्स को 50 से डिवाइड कर लिया 577 वर्क हो गया कि समझ में रहा है कि हाथ सर्फान में यह 7 टाइम्स वर्क रहे वर्क ने हुआ 7 टाइम्स व्हार और 7 टाइम्स में इतना वर्क हो गया 35 w थे भाइन्स वड़ाइन इस में किसी को प्राप्लिम तो यहां तो पॉर्णी के साथ जैसे 36 है ना, 36 को आप 5 से भाग दे दो, 7 ताइम्स, 5 से थे 35, और 1 ताइम दो दिन का, यानि 2 से मल्टिप्लाई करते इसको, क्या, 2 इंटू 7 ताइम्स में 35 वाग, तो 14 दिन हो चुका है, यह टू डेस था, तो 14 दिन काम कंप्लेट, आप बताओ, रेस्ट वाग के कितना है, यह सब लिखने क्या हो सकते हैं, कि वह लिख रहे हैं कि एक वाग पढ़ने के लिए, यह सब तो पढ़ने के साथ ऐसे लग गया, कि 7 पज़पैतिस एक काम बच गया क्या करते हैं, 36 में से 35 कंप्लीट हो गया, तो एक वर्क बचा हुआ है, एक वर्क हम लोग लिखे हैं, बचा हुआ वर्क कितना है, एक, अब इसको कौन करेगा, अगला दिन फिर, एक, अब ए जो है, एक दिन में तीन वर्क करता है, तो एक वर्क कितने दिन में, अगले दि नेक्स्ट डेल एक वन बाई थ्री काम एक वर्टा थीन तो समय भी एक वर्टा थीन तो टोटल टाइब क्या लग गया चौदा पुनांग एक वर्टा थीन यानि 43 वाई 3 डेज अब यह ध्यान देना कि क्या इतना सारा लिखने में लिखना जरूरी था नहीं तो हम लोग क्या करें डारेक्ट पढ़ेंगे अब इस कोश्चन को फिर से देखें कि देव और काल्टरनेंट जब भी ऐसा कोश्चन आ आएगा अब आगे से लोग प्रियां यूज नहीं करेंगे देख की बनाएंगे 12 ऑर 18 और 18 का एलसे थाटी से 12 से तीन बार में 18 से दो बार में यहनी दोनों पांच बढ़ कर रहे हैं एक एक दिन में यहनी दो दिन में तो पांच का पच्छत टोटल वर्क हो गया सब्सक्राइब करना इस पर आज बहुत सारे कुश्चिन होई है तो आम लोग पहले देखें अगला कुश्चन देखो 20, 30, 60, 60, in how many days can A do the work if he is assisted by B and C on every third day करा कि दूसरा दिन कोई नही आरा है केवल A आरा है तीन दिन में पाला दिन ए दूसरा दिन ए तीसरा दिन ए तीन दिन ए और एक दिन भी सी तो ये क्रंग ये साइकल तीन दिन का हम लोग बनाएंगे तक तीन दिन में तीन दिन A एक दिन B और C फिर अगला तीन दिन में तीन दिन A फिर B और C तो ये अलग अलग निकालते तो लिंदी होता तो हम लोग पहले देख लें कि यहाँ पे टोटल वर्क क्या होगा सब लोग बोलो तो टोटल वर्क 60 होगा से लिए 60 unit सर अब बताओ A एक दिल में कितना वर करा है सिदा 20 से डिवाइट करो A एक दिल में 3 unit work करा B एक दिल में कितना unit करा है 2 unit 2 unit और C एक दिल में कितना unit करा है 1 अब ये तो समझ में आ गया अगर कुश्चन ये कहता alternate day वगरा नहीं कहता अकादा तीनों ने काम शुरू किया काम कितने दिनों में समापत हो गया All start together in how many days the work will finish तब एंसर क्या होता तब दावादा 10 दिल में काम समापत हो जाता होता है कि नहीं होता ये तीन वर करा ये दो वर करा ये एक वर का तीनों मिलकर के छे वर कर रहे हैं एक दिन में तो start walk 10 दिन में यानि ऐसे भी हम लोग को पेंट नहीं लगाना पड़ता है किसी भी कुश्चन पर हम लोग अब ट्राइब कर सकते हैं लेकिन यह अल्टेनेटर और आसान हो जा रहा है इस मेंटर से एक इतना दिन काम कर रहा है तो एक तीन दिन है अब बता एक तीन दिन है तक तीन दिन में कितना उनित होगा नpit हूँ इन गफै और ओर भी एक दिन में कितना ंसाख़ी और सी एक दीन में कितना इनित वा न स maior कितने दिनों का होगा ओधाउ तार कटेंपक सिल यॵिसा से विल्ट कते हैрах तेट थीòng कशेश्ट है एकशतित लिए दूसरो य। वार कितना करना है साथ शक्स्टी यूनिट अब ट्वैल्ब का यह कितना टाइम से कितना बार कितने बार का वाइब टैम स्रुप टैम्स तो यह फाइब टैम्स हो गया और वन टैम मतलब तो तीन दिन है तो तीन गुणा पांच 15 दिन हो गया बता आप कोई प्रॉब्लेम बहुत इजी है इस डंग से अल्टरनेट को सोचना फिर से देखें 20-30-60 है फिर नहीं लगाएंगे देख करके बुलते हैं 20 से तीन बार में और यह तीन दिन है ते तीन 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 आई नो वर पी 30-100-92111 और सी तो 60 है तो एक बारह तो बारह वर किये लो में तिन दिन में कर रहा है तो ट्वयल्व से कितना टाइम उगा उसका पांच गुना फाइब ह्शाए जोह सासे तो तीन गुना पांच पंद्रयPM किसी को प्रॉब्लेम प्रशांद आवाज मिला है, शायद म्यूट अन्मूट में प्रॉब्लम हो रहा है पाउच दे है मेरी आवाज तो जाही रही हो कि तुम्हारी आवाज नहीं आ रही है अगले दिन से सीख जाओ गो अगला कुश्य है, नाइंटी सेबन, ऐसे ही बनाएंगे ठिंक विदाव टिंक, पेर नहीं लगाना है एंसर बताना है, सोच कर, बताओ 41 बाइफ, 41 बाइफ, 41 बाइफ, 41 बाइफ, 41 बाइफ, रटे वे हो किया वह रही है, सर बन गया है अगला दिर जो रेस्ट काम के लिए फिर ए आता है, इफ ए स्टार्ट बाइफ, ए आता है, और इफ बीस्टार्ट बाइफ, तो बी आएगा, हम दोनों को इस पर देखते हैं, इफ ए स्टार्ट और दूसरा इफ बी स्टार्ट, बी स्टार्ट तो कितना टाइम लगेगा, क्लियर है, तो सब सब पहले देखें, नाइन और ट्वेल, वर्क कितना, थर्टी सिक्स, नाइन से कितने बार में, चार बार में, बारज से कितने बार में, तीन बार में, तो चार तीन, साथ बार, कितना टाइम्स, दो दिन में साथ तीन, पांस दुना, दस हो चुका है, काम कितना बच गया, एक, एक वर्टा चार, हो गया, 10, 1 by 4 तो A था question में 9 B था 12 अब बताओ, दोनों का LCM हम लोग टोटल वर्क टोटल वर्क टोटल वर्क क्या ले ले? 36 एक दिन में 4 वर्क ये 3 वर 7 वर्क और 7 का 36 कितना टाइम्स है? 5 टाइम्स है और ये कितने दिन में था? ये दो दिन में था in 2 days in 2 days 5 टाइम्स है तो इसको number of days क्या हो जाएगा? तो 2 into 5 तो हो गा है प्लस काम कितना बच गया जी? 1 by 36 35 हटा दिये एक ही वर्क न बच गया तो A कर रहा है देखो अगर A स्टार्ट कर रहा तो 1 by 4 कितना इजी है? और अगर B स्टार्ट करता तो 1 by 3 1 by 3 समझ में आ गया है समों को? अगर A ये है कौन? A स्टार्ट A स्टार्ट तो अगले दिन फिर ये A आया तो A तो एक दिन में 4 वर्क करता है तो एक वर्क 1 by 4 और इप B स्टार्ट तो ये 2 into 5 तो इस केस में भी होगा समझ गया है? लेकिन प्लस आप B जो है एक दिन में 3 वर्क कर रहा है एक ही वर्क पर जाया तो 1 by 3 होता कब इस B स्टार्ट तो इन कोश्चन्स को आप लोग ध्यान में रखेंगे कि अगर A स्टार्ट तो क्या होगा और अगर B स्टार्ट तो क्या होगा बाद में इसको लेकर करके कोई डाउट भी बहुत दीजिया किसी को कोई प्रॉब्लेम? साथ सी समझ में आ रहा है? यस सर अस्विली? तो आल्टरनेट वाला समझ में नहीं आ रहा है जैसे बारी बारी से एक दिन वहां तक आप आप जाड़े नौ दिन और बारा दिन तक काम कर सकता है इसना अल्टरनेट वाला समझ में नहीं आ रहा है यह हम अल्टरनेट ही तो बता है अल्टरनेट का आर्थ हो गया एक दिन यथा दूसा दिन भी था देखो alternate दो से multiply किया तीन दिन में से multiply किया कहीं कुछ नहीं करना हम लोग यह तो सोचे कि यह nine days में हम लोग पहले बारी बारी नहीं देखे हम लोग क्या देखे कि यह nine days में 12 days में लोग तोटल काम 36 हो गया तो अधिक यह तो nine days में work कर रहा था यह चार काम करेगा यह तीन काम करेगा दोनों मिलकर के साथ वर्क की एक दिन काम किये मानलों साथ वर्क हो गया अच है तीस वर्क करना साथ बन गया 36 sword बनाना है, समझ मैं हारा है, तो कितना बारा ऐसे होगा, और 7 पचे 35 बार, 7 पचे 35 और 35, 35 वर्क होगा 5 बार में, एक बार में तो 2 दिन हो जरा है, अब alternate में आरा, तो work करना 36, और हम एक दिन में 7 बार कर रहे हैं, तो 7, तो ना 14 साथ दिया किस से 7 पचे 36 को भाग दिया, 7 पचे 35 काम तक तो हमारा यसे क्विज चल गया, तो 35 काम 7 पचे 5 गुना है और 1 गुना 2 दिन का है, अब यहां देखना alternate मतलब 2 दिन हुआ, तो 2 से 5 को गुना कर दिये तो 5 दिन, यह 10 दिन हो गया, यहां पर alternate का यूज इसके पहले कहीं कुछ नहीं किया, ना लास्ट में किया शुरू में किया, क्लियर? आगे सर समझना है, आगे दिखो, 98, ABC can do a piece of work 30, 20 and 10 days is assisted by B on one day and by C on next day, क्यवाल अपको मिनिंग ही तो समझना है, इसका आर्थ क्या हुआ? आयू से सिंग, मिनिंग बताओ, मिनिंग मितला किताब, वहां हिंदी देखके नहीं पढ़ना है, तुम जो समझी वो बताओ, आयू से सिंग सुन पा रहे है, तुम तो बोल रही है तो आवाज नहीं आ रहा है, नहा, ये सर्थ को अज लेट आएं क्या? ये सर्थ कोश्वन नहीं, क्या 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 रहा है, इसका फ़र मिनिंग मितला है, तुम जो समझे वो बताओ, अ, ए, लिएंद सर्थ क? एब अ, बी सबस्का है, वो समझा करते हैं, पां, बीज सबस्क्राइब, लुक्षित नहीं, जो समझा, क्या कर नहीं रहा है, bounced 3, 10 दिन वेख्राव, 24, 30 दिन 10 दिन, और दस दिन मेंbaj, वो त अछ्रelles कम सबस्क्ता है, पार्ला दीन एक के साथ बीड़ाता है और दूसरे दिन एक के साथ ची आजाता है पी और थी अट्रेनिक हो रहा है मतलब पाले दीन ए और वी काम पे रहते हैं और अगला दीन यह उत पांचे फॉस्ट ए सब्सक्राइब कुशन करा एक पी तथा सी देखो हाइलाइट किया है मैंने वी और सी बारी बारी से काम में एक इसाहता करते हैं और बारी बारी से मतलब बेज में है यहां तो एज असिस्टेग वाइब बी ऑन वन डे एंड वाइज सी और नेक्स दे तो पहले दिन फॉस्ट डे ए प्लस भी और नेक्स डे ए प्लस दे ए प्लस देखर क्या लग रहा टोटल वर कितना माला है इस टी टी जिए और एक दिन में कितना काम करेगा वो दूब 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 करेगा जोट एक दिन का वर्क हो गया अगर व्रक सिक्स्टी है और एक एक ठटी डिए में करा मतलब एक दिन में दो दो काम करेंगा तब ने 30 गुनाद दो साथ होगा अगला दिन तीन ऐसे करके विस दिनों तक काम करेगा तो विस तयाएंट इस तो फॉस्ट यह है फॉस्ट दे फॉस्ट डे प्लस बी सेकेंड डे एपलस धूर्ड और यहां के बाद भूल जाओ कि अलटर्णेट है कि क्या है अब बता ए और भी एक दिन में कितना काम कर रहा है जी तो और भी कितना वर कर रहा है तू यहां लिखांगा तो एक दिन में कितना काम किये पांच अब सांगी आई आइ एक दिन में कितना वर कराद दो और सी अरशे एक दिन में कितना काम करेगा आठ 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 बोलो यहां तक किसी को प्रॉब्लेम सौम्या क्लिए रहे है यह तो यह पांच वर्क है यह आठ वर्क है दोनों मिला दें तो दोनों मिलकर कितना वर किये आठ और पांच तेरा वर अठ वर्क है अठ वर्क है जी शिक्स्टी वर्क है इसका कितना शुना है तो पांच गुना होगा तो तेरा वर्क है तो नहीं हो रहा है तो तो नहीं दिख रहा है कि आप लोगों को अधिक रहा है सर दिख रहा है तो रेस्ट वर्क होगा कि नहीं होगा बुलो अधिक तो अधिक वर्क होगा यह नहीं होगा अधिक जब काम बच गया आठ काम बच गया और अब क्या बता है जब काम बच गया तब देज का यूज करोई तो अल्टेनेंट ने था दो दिन में था पाला दिने जो दूसरा दिने सी यह यह दो दो है तद दो गुना चार यानि आठ दीन में एट डेज में 52 वर्क हो गया अब बता अगला दिन कौन आएगा कोशह पर बिश्च नहीं कहते है जो पहला है यह दो आएगा यसरे प्लस भी एक दिन में कितना वर्क करेंगे कि पाइप यह पाइप यह पाइप यह पाइप नहीं सब्सक्राइब कि अगले देल एक कि इपना बनाएंगे केवल पाँच आप क्या बच गया नाउ रिस्ट थी बचसर इसके बाद यह अगला दिन को आएगा ज़ल्दी बुलिए फास्ट एंसी इंसी नाट एंसे अगेफ तो यह तो मैंने स्टेप से लिख दिया हम लोग जवाब मैंने जो बोला कि अब आपको यह कोशिस करना है कि हम लोग पढ़ने के साथ कोश्चन कैसे सॉल्व करें कमад तैनों का ल्सैस मैंने बता टोटल वर्क हो गया साथ वर्क से ये दो टे का हो गया दो वी का विया तीन सी का हो गयाह चे여 और परला दिन A जूर B, अगला दिन A जूर C, तो, A और B कितना काम करेंगे तो, दू और 3 A और C कितना बर करेंगे तो, दू और 6 तो तो, तो, तैल मेकल को ग olmatライ, पांच और आठ 11, 13 से 60 कितना टाइम्स जह? 4 गुला है, 12 चुका यह 52 और board 55 आ जाइ। बचा तो लाज्टे इंड ए और सी करेगा यानि थ्रीवाइट नमबर ऑफ देज जो हमारा हो गया दो गुना चार तो होई गया प्लस एक और अप्लस तीन भाई आठ तो आठ और एक नौ पुना तीन बटा आठ देज हो गया पचातर भाई एट सेवंटीफाइब अगर कोश सबसे आसान पार्ट यही है लग रहा है अधर भी सोचोगे न तो और मतलब सबसे मैथमेटिक्स में सबसे बड़ा चैप्टर यह आर टाइमर वर्क माना जाता है लेकिन अब क्यूंकि इसे नंबर ऑप कोश्चन भी सब जगह रहते हैं और ज्यादा कोश्चन यहां से रहत सब्सक्राइब सब्सक्राइब वह कट रहा है कि नहीं है नहीं तो उसका म्लटीपल पंच वना 110 होता है लेकिन इस से नहीं कटेंगा तो 55-3 नहीं होगा 55-4 तो 220 ले लिए हम लोग अब आपको समझने के लिए लिखा जा रहा एज और भी एज और सी आप तो समझ गाए कि दो दिन में आप तो एज और भी कितना रहा था जी 20 प्लस से क्या रहा ना अब जो पनाएंगे हम लोग तो सिधा अम लोग A B C का A B C का कैसे लिख लेंगे तो एक दो बारत अब इस दुना चालिस जोर एक यारह जोर चार यानि सीधा पच्पन कि इस पाच्पन का 220 कितना गुना चीदे चार गुना फोल टाइम्स में 220 यानि कोई वर एक देर तो यह तो अब आएंगे अल्डेनेट के कारण इन टू डेज यह था यानि टोटल नंबर ओप देज क्या हो गया टोटल नंबर ओप देज तो दो गुना चार आठ देंश सबों को क्लियर है अश्वनी कि परसांत को कोई है है करो कि परसांत कि अवाज नहीं जा रहा है कोई बताओ कैसे आगा कि अवाज नहीं मतलब वो पता नहीं कि यहां तो दिखा रहा है कि उसके पास मेरी बात जा रही यह लिकिन उसका नहीं आ पा रहा है प्रशांग कि अब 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 तुम्हारा वाज या रहा है सब्सक्रइब अगला कोशन कोशन समों को दिख रहा है क्या हाँ दिख रहा है थे तो हम पर देना पूरा एक पेज़ का है और ग्रूप अब वरकर्स कैन कंप्लीट अपी सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब तो यह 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 वागा एक दिन पे एक नाव जो गया अब अन दफ वास देड वन पर्सन वर्क पहला दिन एक आम करता है यह दूसरा दिन अन सब्सक्राइब नहीं हुआ तो लगभग कितने दिन में अप्रॉक्सिमेट देज पूछ रहा है यहनी कंप्लीट देज नहीं होगा वह सकता है लेकिन यह अप्रॉक्सिमेट में पूछ रहा है कि नमबर अब देज दवर्क विल फिनिस् अजया एक दिन में कितना वर्क होगा बताओ सब लोग एक दिन में एक दूसरे दिन में एक तो फिसरे दिन में की चोटल नमबर आप वर्क हम लोग सपोज कर लेते हैं पचास यूनिट इसका अर्थ है कि वन मैन इन वन देड़ कि वन वर्क हम को काम कितना खतम करना है पचास तो पहला दिन एक फ़र्च दे एक काम अगला दिन कितने अदमी हो जाना है कि दो कृषके टो आदम हो रहे हैं प्याहिए ठीट बंपनी हो कि मस्तिति पघ्राइं दोसरा दिन एक बोसर बंड़ुआ दूसरा दिना रमेगा अचाफे दीन मत्सरे का ऊचफिने, और इस गांग से कितने तीनों में पचास सव बनेगा 9 या 10 दोनों के बीच में सब को जोड जाना इस रापस में तो एक दो एसे लिख दे नücks 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 प्लस 6 प्लस 7 प्लस 8 प्लस 9 प्लस 10 ऐसे जाना दे जी सिर्ट एसे जाना आघ्रवलिय। मतलब देखकर लगरा हैम् Пशे हाए अगाला दिन यह जो जाता है कि नहीं? यह सर्थ लेकिन टोटल नमबर अप्रॉक्स में अगर पूछ रहा है अप्रॉक्स टोटल नमबर अप्डेट्स तो दस देख पूले फिर से क्वेशन पढ़िये कामचारियों का एक समुझ ब्यक्तिकत रूप से काम करता है तो वह किसी काम को 50 दिन में पुरा कर सकता है पहले दिन एक आदमी दूसरा आदमी आगला दिन दूसरा आदमी तिसरे दिन एक और आदमी सामिल होता है जब तक कार्ज पुरा दिन होता यह प्रकिरिया चलती रहती है यानि परणी एक वाक दूसरा दिन दो वाक तिसा दिन तीन वाक चौता दिन चार वाक पात वाक पात वाक आदमी आदमी रखना पन से टेंका सम 55 होता है बात में वह हम लोग देखेंगे पढ़ेंगे अगला कोशन दो पड़ो अभी सी दस दिन तीस दिन साथ दिन एक एक दिन छोर का भी और सी से पोशन है बताव हैं सर कितना है आप एट दिन टे जा रहा है यह सर अब आप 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 दिन टे बानाते हैं दिखते हैं आप लिए यह दो और यह यह जो आए एक एच गुना दो बारा दो चौदा एक पंदर कांब 15 वर्थ एक दिन में हमको करना है कितना 60 वर्थ इसका चार गुना है और तब मैंने कोता है उसके बाद देखना कितने दिन का क्रम है यह फूर टाइम्स तो टू इंटू फूर एटेस यानि पांच सिकर्ट में चलो अगला कुशन यह सब्सक्राइब करने के साथ कोशिश करना कि 10 सेकिंड में सॉल्व है चलो एक सो तीन उसका तो आ रहा है बारह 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 गंटा चत्तिस मिनट जो की ओप्सन में है नहीं सर बारह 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 आवर्स 40 मिनट आया मेरा अच्छा मैं समझे आप बना दीजिया से नहीं सर बारह गंटा शत्तिस मिनट यह आ रहा है तो आप बनाने का नहीं एप्रोच हम लोग को समझ में आ गया सर अब जो ज़्यादा थे ना काना चाहिए कि सर एक काम की ज़्याना इस कोश्चन को बता दीजिए ठीक है चलो वन और तिर उननेस नहीं होगा उननेस है कि एक सो चौदा छे काम बज़ गया समझ में रहा है कि साथर वन टाइम में कितना वर को रहा है बारह जो नाइंटीन वर हम लोग को करना कितना है कितना गुणा ननेस्च छके 114 शिक्स टाइमस। शिक्स टाइमस में 114 वाग क्या बच गया छे वर जिक्स बचाए तो इसको आप आप देखेंगे नंबर ओव डेस यह तो दो दिन का था दो गुणा छे दाट इस बारह दिन में उतना आ गया छे वर्क बचाते हैं जल्दी से बता अगला दिन कौन आएगा केवल ए और भी ना छे वर्टा दस तो ये बारा दे और प्लस ये छे वर्टा दस दे तू थी जा तू फाइब जा अचा अब मिनट में पूछ रहा है तो बारा दिन तो कंप्लीट है बारा मिनट ज़्टी से को अधा गया थी तो है तो इस अधिन आट अट आ अधिस आधि आधित कॉछ जान अधिस जान आधि तीन आधिस लागन अधिस सब्सक्राइब कॉछ थे लिगता सब्सक्राइब सीमा 9 बजे शुरू करती है तो कब काम कतम होगा जल्दी बता टोटल बार कितना 24 टोटल बार 24 टोटल बार चौबिस आठ से 3 12 से 2 5 से 24 चार बार में पूर टाइम्स तो चार वर्क बच गया पूरा लिखते को दाना होगा कि सरीए सरीए 12 दोनों का सब्सक्राइब कर दोनों मिलकर एक दिन में पांच इसका कितना गुना है चार गुना है पूर टाइम्स तो दो गुना चार डाट इस आठ दिन एट देज में कितना वर्क हो यह साड़े छे बज़े होगा जर साड़े छे बज़े रहा है आठ देन अब इसा यह काम कितना कर लिया 20 तो रेस्ट वर्क पूर पूर और यह एक दिन में तीन ही काम कर सकता है यानि आवर है नहीं है एट आवर्स तो हो गया एक घंडा और तो चार में से तीन घंडा दो अब एक बचा और एक बचा दो यह हो जागा तो पहला टू इन्टू फोर्थ होई गया प्लस एक घंडा और आकर के ए ने काम किया प्लस आदा घंडा बी ने तो चार तुना ठेकना साड़े का घंडा तो नौ बज़े शुरू हुआ तो नौ 9.30 abas golly कोईप्रोब्लम नी नउसर कोईप्रोब्लम तो यह एक कैसे आए वो प्रोब्लम होना क्या तो अध्या वोन कैसे आग गाइ सरो अध्या जागा प्लस बचा तो आछा पटातो करेंगा शर्पर अंज कि इंदे न काम करेंगा इसका इसका चार गुना है देखो ड़ाइट भी हम लोग ऐसे भी निकाल लियुए थे जैसे इम टाइमधे आपको कोशन को इसका चार गुना तो चार गुना फांच ओका बीसे काम होगा ना तो 24 में से पांच पुना चार अगर घटाओगे तो कितना वर्क बच गया चार चार वर्क में एक कितना वर्क कर सकता है दीन भर में तीन तो अगला दिन ए आएगा तो तीन काम करके जाएगा सबसे पहले जवाब तो कौन जवाब देता है कि पढ़ने के साथ जवाब दे देना चीए था एलेवन देज सर गड़ परसांत कुछ कहना चाह रहे हो नहीं था समझ रहे हैं एक्दम कि बहुत ही जिस्था कि देख के जवाब देते एक आर नाइट आ के इक तीन है बता दोनों का exeam 45 वो गया यह नाइन से पांच बार में एक दिन पांच गाम यह इस आठ का 45 इतना टाइम्स है आठ पच्छे 40 फाइव टाइम्स है तो दो पुना पांच दिन तो यह हो ही गया हुआ कि नहीं हुआ तो चालिस वर्क अगर माइनस कर लिए तो अब फाइव वर्क बच गया तब यह तो एक दिन में पांच वर्क करी रहा है तो अगला दिन यह आ जाएगा तो वन दें तो दस और इंग्यारा दें लास्ट क्लास का यह क्लास का लास्ट कोश्यन लिकिजिए अब आप ऐसे लिए नहीं लगाओ थेंग विदाओ टीग आप तो अल्टरेनेट में किसी भी तरह का भुशन हो अगा इस बैंकिन एक्जाम में आरगी में या एस्वी आई के शाम में तो केसलेट्स में यह लाकर के देडिता है अब केस्ट में वहां पर शुचने लगते क कैसे वर्क फिनिस होगा इसी वे में वहां आगे बढ़ोगे केसलेट में तो बहुत हीजी होगा आएगा हम लोकेशन नाइंत जन्वरी होगा क्या सब्सक्राइब जन्वरी को शुरुआ तो नौ एक दस जन्वरी हो जाएगा वन से स्टार्ट ही हो रहा है तो फिर एक से स्टार्ट है नौ दिन लगेगा तो नौ और एक दस दिन कि एक कहां से अगे है सर थे स्टार्ट है जन्वरी यह झाता है कि यह कि तो नौ तक समों को कि लिए रहे कि एक कितना था टेइन वी का क्या था एक लोग दोनों का इस लिए कितना है अजी पॉट्टी सर्ट चार पांच नौ का पांच गुना नहीं है चार गुना है तो नौ चो का शत्तिस चार काम बच गया कि एक करेगा से एक दिन कम बेंगा सब्किन एक दिन मान लगा रहा है तो फोर्ट टाइंच यह तो यह पहले वाला हो गया और घरी तो नेक्स डे ए आएगा ए एक वर्ट कर लिया वन वर्ट यानि टोटल नंबर आप डेस एट और वन नाइन डेस एक जनवरी को इसाथ हुआ था जेनरली हम लोग मिस्टेक क्या करते हैं उसमें नाइन कर देते हैं दस जनवरी कर देते हैं जब स्टार्टेट विथ वन तो न पाइपन सिस्टन